नमस्कार दोस्तों भारत और जापान दो बहुती गहरे रिष्टे रखने वाले दोस्त हैं ये हम सभी को बता है और अब इन ही दो देशों ने कुछ ऐसा कर दिया है जिससे चीन को बुड़ी तरीके से मिर्ची लग गई है चीन के सरकरी अखवार ग्लोबल टैम्स के रिपोर्ट के मुताबिक भारत और जापान ने एमरिका के उकसावे पर ये हरकत की है चीन का कहना है कि इससे भारत और जापान के साथ चीन के रिष्टे और ज़्यादा बुड़े हो जाएंगे लेकिन दोस्तों सवाल तो ये है कि आखिर भारत और जापान ने ऐसा क्या कर दिया है जिससे चीन को बुड़ी तरीके से मिर्च लग गई है चलिए आज की इस वीडियो में आपको विस्तार से बताते हैं लेकिन दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने सवाले आप जल्दी से वीडियो को लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भुलिएगा दरसल जापान और भारत ने सुमवार को अपने पहली एर कॉमबैट एकसराइज शुरू कर दी है दोनों देशों के बीच ये इस तरह का पहला मिलिटरी एकसराइज है लेकिन चीन को इस से मिर्चिल लग गई है चीन का कहना है कि इस सेनय अभ्यास से बेजिंग के खिलाब जापान और भारत के बर्ड ही मिलिटरी प्लैंस का पता चलता है दोस्तो जापान और भारत का ये संयुक्त मिलिटरी एकसराइज दोनों देशों के बीच लगातार बर्ड ही दोस्ती और दोनों देशों की चीन को किसी भी कीमत पर रोकने के लिए किसी भी हद तक जाने की मनशा को दर्शाता है और इससे भारत को भी फाइदा हुआ है भारत अब हिंद महासागर के छेतर के बाहर अपनी शेन्य चमताव को दिखा कर एक प्रमुख देश के रूप में अपनी मौजूदगी दर्ज करा दिया है और साथ ही जापान ने अपनी धर्ती पर भारतिय फाइटर जेट्स का स्वागत क्या है ताकि भविस्व में जापान भी अपनी फाइटर जेट्स भारत भेज सके इससे जापान को दुनिया के अन्य हिस्सों में अपनी सेना की गतिविधियों का विस्तार करने में भी मदद मिलेगी दोस्तो एमेरिका अपनी इंडो पेसिफिक स्ट्रेटेजी में जापान और भारत को मुख्य देश के रूप में देखता है ताकि चीन का दबदबा इस छेत्र में कम किया जा सके सिर्फ यही नहीं अब तो जापान ताइवान के मामले में भी अपनी दखल दने की योजना बना रहा है जबकि भारत के साथ चीन के सिमा विवाद सालों से है दोस्तो इस Air Combat Exercise से जापान के वायुसना को भारतीय वायुसना से बहुत कुछ सिखने को मिल सकता है विशेश रूप से चीन के खिलाब भारत का अनुभब सबसे अधिक है सिर्फ यही नहीं इस exercise में भारत के SU-30MKI लड़क को भिमान भी हिस्सा ले रहे है और आपको बता दे कि चीन की People's Liberation Army Air Force SU-30MK के ओपरेट करते है इसके अलाबा SU-30MK2, SU-35, J-11, J-15 और J-16 लड़क को भिमान ऑपरेट करते है और यह सभी लड़क को भिमान रूप के SU-27 और भारत के SU-30MK की तरह है जिससे जापानी वायूसना को चीनी वायूसना से कैसे लड़ना है और उसे कैसे रोकना है इसकी जानकरे भी मिलेगी जो की जापान और भारत दोनों देशों के लिए ही बहुती फायदे मंद साबित होने वाली है दोस्तो भारत और जापान के बीच हो रहा मिलिटरी एक्सराइज के बारे में आपका क्या विचार है नीचे कॉमेंट में हमें जरूर बताए वीडियो अगर पसंद आया है तो वीडियो को लाइक शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए वीडियो को अंता तक पुरा देखने के लिए आप सबी का बहुत बहुत धन्यवाद जय हिंद जय भारत